दोस्तों, इस वीडियो में सीखेंगे Flipkart में आप रिटर्न करना चाहते हैं कोई प्रोडक्ट मंगा दिए हैं उसको आप रिटर्न करना चाहते हैं, फिर कैसे रिटर्न करेंगे तो इस वीडियो में हम सीखेंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। harikesh tech में आपका स्वागत है। सबसे पहले हम Flipkart ऐप को ओपन करेंगे। तो चलिए मैं ओपन करके यहाँ से दिखा दे रहा हूँ, देख सकते हैं इस पर क्लिक करके ओपन हो जा रहा हूँ। ओपन हो जाने के बाद ऐसा इंटरफेस दिखेगा। उसके बाद से आप देख सकते हैं ये अकाउंट वाला ऑप्शन है, यहाँ से भी हम आप जा सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद से ये ऑर्डर दिख रहा है, इस पर हम क्लिक करेंगे। अब जितना ऑर्डर किए होंगे सामान, इतना लिस्ट हमारे पास आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं, इस तरह से आप देख सकते हैं। उसके बाद से यहाँ से भी आप जा सकते हैं, इस पर क्लिक करके जिसको रिटर्न करना है, एक देख सकते हैं पॉलिसी दिया होगा, आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये दिख जाएगा कि आपका रिटर्न करने का डेट कितना जो होगा वो यहाँ से देख सकते हैं। रिटर्न पॉलिसी वैलिड, यानी कि जब तक आप रिटर्न का एक डेट होता है कितना दिन के अंदर आप जो सामान खरीदे हैं उसको उसको आप रिटर्न कर सकते हैं। तो इस तरह भी आ सकते हैं। और, और चलिए मैं बैक करके दूसरा तरीका भी बता दे रहा हूँ यहाँ पे आने का। जैसे बैक हो गया, उसके बाद ऐसे करेंगे इस तरफ तो भी ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद से ये माई ऑर्डर दिख रहा है, इस यहाँ से भी आप क्लिक करके जा सकते हैं। इस पर क्लिक करके ऐसे यहाँ पे आ सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं जितना सामान खरीदे होंगे यहाँ पे भी ये फंक्शन खुल जाएगा। इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद से ये खुल गया। और उसके बाद से ये आप देख सकते हैं जो दिया है रिटर्न पॉलिसी यहाँ पे भी शो कर रहा है सेम। तो यहाँ पे हम रिटर्न करेंगे, आप देख सकते हैं ये रिटर्न लिखा है, इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद से यहाँ से कोई रीज़न दे देंगे, क्या रीज़न है, किस वजह से आप इसको रिटर्न करना चाहते हैं, तो देना ही पड़ता है। तो कुछ ना कुछ जो आपका दिक्कत है आप यहाँ से इसमें से आप जो आपको दिक्कत है आप यहाँ से दे सकते हैं। तो उसको सेलेक्ट कर दीजिए। चलिए मैं रीज़न दे दे रहा हूँ, इस पर क्लिक कर दे रहा हूँ क्वालिटी वाले पे। उसके बाद से फिर ऐसा इंटरफेस दिख जाएगा। आप फिर इस पर क्लिक करके आप दे सकते हैं माई मोर डिटेल से क्लिक करेंगे। उसके बाद से यहाँ से लिखना पड़ता है, जो आप हिंदी में भी आप लिख सकते हैं, चाहे इंग्लिश में भी आप लिख सकते हैं, आपके इच्छा। आप तो चलिए लिख के दिखा दे रहा हूँ। आप ऐसे लिख सकते हैं, हिंदी में भी आप लिख सकते हैं। तो मैं लिख के उसके बाद कंटिन्यू कर देंगे। यहाँ से कंटिन्यू करने के बाद से ऐसा इंटरफेस दिखेगा, आप देख सकते हैं। उसके बाद से आप देख सकते हैं ये आ गया। उसके बाद से देख आप रिटर्न करना चाहते हैं तो आप किस किसमें पैसा लेना चाहते हैं, अकाउंट में लेना चाहते हैं तो फिर यहाँ से अकाउंट नंबर हम डाल देंगे। तो यहाँ से मेरा तो अकाउंट नंबर पहले से है, तो यहाँ से ऐड अकाउंट दिख रहा है, इस पर हम क्लिक करेंगे। ऐड अकाउंट ऐड अकाउंट पर क्लिक करेंगे अपना अकाउंट नंबर डालने के लिए। उसके बाद से यहाँ से देखिए I F S C code डालेंगे और यहाँ से अकाउंट नंबर डालेंगे यहाँ पे। उसके बाद यहाँ से कन्फर्म अकाउंट नंबर डालेंगे। उसके बाद से अकाउंट होल्डर नेम डालेंगे यहाँ से। उसके बाद से यहाँ से फ़ोन नंबर दिख रहा है, इस पर अपना फ़ोन नंबर डाल के उसके बाद से सबमिट कर देंगे। तो यहाँ से मैं बैक हो जा रहा हूँ क्योंकि मैं ऑलरेडी मैं अकाउंट डाला था, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो harikesh भारद्वाज, उसके बाद से उसके बाद से एक बार अकाउंट नंबर आप भर देंगे तो दूसरे बार अकाउंट नंबर अब हम बार बार भरने के अकाउंट नंबर ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए मैं तो ऑलरेडी भर चुका था, तो इस पर क्लिक करके इसी पे उसके बाद से कंटिन्यू यहाँ से हम कर दे रहे हैं। जैसे कंटिन्यू करेंगे तो यहाँ से उसके बाद से ये सबमिट लिया, उस कंटिन्यू करने के बाद यहाँ से ये सबमिट रिक्वेस्ट दिख रहा है, इस पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद से आप देख सकते हैं, देख सकते हैं रिटर्न सक्सेसफुल हो गया है यहाँ से। और उसके बाद से यह डेट वगैरह दे देगा कि किस डेट को आएगा डिलीवरी हुआ है और आपका सामान लेके चला जाएगा। उसके बाद से आपके खाते में पैसा चला जाएगा। बस यहाँ से हम बैक हो गया। बैक हो जाने के बाद से आप देख सकते हैं रिटर्न वाला ये ऑप्शन खुल गया और ये लिख रहा है यहाँ पे देख सकते हैं पिकअप करने का डेट दे दिया है चौदह दिसंबर तक आ जाएगा, चौदह से पंद्रह दिसंबर तक ये आकर आपका सामान लेके चला जाएगा, प्लस आपके खाते में पैसा आ जाएगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। ऐसे वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।